सो है फ्रेंड्स, देखिए सुबह सुबह एक बहुत ही शानदार न्यूज़ Vedanta की तरफ से निकल के आ रही है, उसको देखेंगे और क्या रही ये न्यूज़, क्या इफेक्ट इसका होने वाला है ये बताएंगे। देखिए इफेक्ट तो सीधा सीधा है, कंपनी बहुत तगड़ा बूम इसमें अब आने वाला है, बहुत ही अच्छा। सोमवार को आप देख लेना, बहुत अच्छी दौड़ कंपनी लगाते हुए हमें दिखेगी। और देखिए न्यूज़ देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले यदि अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम अपने चैनल पर आपको देते रह-, रहते हैं। साथ ही साथ कोई स्टॉक भी आप डिस्कस करना चाहते हैं हमारे साथ तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए ये वाली न्यूज़ तो मैंने पहले भी आपको बता दी थी और फिर से बता देता हूँ। पहले ये क्या था कि एक लड़ाई चल रही थी Vedanta और भारत सरकार के बीच, और वो लड़ाई इतनी बढ़ गई थी कि सुप्रीम कोर्ट तक दोनों को जाना पड़ा था, भारत सरकार और Vedanta को। इसमें क्या कहा गया था कि भारत सरकार जो है ये Vedanta की एक Barmer oil and gas block है यहाँ राजस्थान में, राजस्थान के बाड़मेर में, तो इसमें जो है रेवेन्यू में भारत सरकार 10% का हिस्सेदारी चाह रही थी। और जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है उसने फिर फैसला सुनाया Vedanta के बारे में कि Vedanta देना नहीं चाह रही थी। तो Vedanta के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भारत सरकार को कि भाई तुम इस पे दोबारा से एक विचार कीजिए। और साथ ही साथ देखिए Vedanta ने क्या कहा कि अगर आप 10% लोगे तो हमारी फिर पॉसिबल नहीं है हमारे लिए, तो हम इस ब्लॉक को ही बंद कर देते हैं। तो ये कारण था कि सुप्रीम कोर्ट ने भी फिर Vedanta के पक्ष में थोड़ा सा एक निर्णय दिया है। अगर देखिए ये 10% अगर गवर्नमेंट के पास चला जाता तो Vedanta के शेयर आपको फिर से बहुत नीचे आते हुए दिखाई दे सकते थे। देखिए अगली न्यूज़ देख लेते हैं। तो जो हमारे अनिल अग्रवाल जी हैं, Vedanta के जो चेयरमैन हैं, इन्होंने देखिए बत-, कहा है कुआं खुदेगा तो सबको पानी मिलेगा और सेमीकंडक्टर प्लांट गुजरात ले जाने पर क्या बोले अनिल अग्रवाल जी। देखिए पहले जो है ये प्लांट महाराष्ट्र में लग रहा था, अब जो है अब ये जाके लगेगा गुजरात में। ये आपको पता ही है 1.5 लाख करोड़ की कीमत इसकी है जो इसमें लगेगा पैसा। और यहाँ देखिए Vedanta रिसोर्सेज और ताइवान की कंपनी फॉक्सकॉन का सेमीकंडक्टर डिस्प्ले, सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले फैब्रिकेशन प्लांट महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र से गुजरात जाने पर काफ़ी सियासी हंगामा हुआ। Vedanta रिसोर्सेज के चेयरमैन अनिल अग्रवाल जी का कहना है कि ये अभी सिर्फ शुरुआत है, शुरुआत है मतलब आगे इन फ्यूचर बहुत बड़ा कंपनी कुछ करने वाली है। देखिए, और महाराष्ट्र में गुजरात से भी बड़ा प्लांट लगेगा। तो एक न्यूज़ ये है और साथ ही साथ एक न्यूज़ और है, वो देखेंगे हम।
देखिए, दो साल में प्रोडक्शन, अनिल अग्रवाल जी ने बताया कि इस इवेंट में जो है, ये इवेंट हुआ था गुजरात में, इन्होंने बताया कि भारत की सिलिकॉन वैली अब एक कदम और करीब आ गई। राज्य सरकार के मुताबिक Vedanta 945, देख रहे हो आप, 945 रुपये के निवेश से डिस्प्ले मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाएगी। साथ ही साथ जो चिप का सिस्टम है, चिप बनाने का, उस चिप के लिए अलग से यूनिट लगेगी जिसमें 600 अरब रुपए का निवेश होगा। मतलब डिस्प्ले वाली जो है Vedanta लगाएगी। देखो आप यहाँ देखो, Vedanta 945 अरब डॉलर खर्च करेगी सिर्फ और सिर्फ डिस्प्ले के लिए, और छः सौ रुपये की अलग, छः सौ अरब रुपये की अलग से एक चिप की यूनिट लगाएगी। और हाल ही में पूरी दुनिया में देखिए चिप संकट है, आपको पता ही है, इससे ऑटो और इलेक्ट्रॉनिक्स समेत कई इंडस्ट्री प्रभावित हुई हैं। तो ये भी सही बात है। तो देखिए, जो लोग कह रहे हैं कि सेमीकंडक्टर में इसका कुछ भी नहीं है, वो आप स्पष्ट रूप से आप देख सकते हैं, शायद आपके लिए स्पष्ट हो गया होगा अब। और साथ ही साथ ये देखेंगे आप कि अनिल अग्रवाल जी का कहना है, जो अनिल अग्रवाल जी हैं, इनका कहना है कि वह फंडामेंटल रॉ मटेरियल बना रहे हैं। तो रॉ मटेरियल्स अभी से बना रहे हैं, ऐसा नहीं है कि अभी प्लांट लगाना है उसके बाद बनेगा, तो ये बना रहे हैं, इसको आप ध्यान में रखें। और Vedanta में इन्वेस्टमेंट बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा आने वाले कुछ सालों में, सिर्फ 2-3 सालों में ही आप देखना कम से कम भी नहीं तो 8 से 10 गुना पैसा ये करके जाएगा। तो दोस्तों आज की न्यूज़ थी बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।